जहां पर मूर्ती बनती है, तो सिल्पकार जो होता है, जो मूर्ती बनाता है, सिल्पकार होता है, चैनी और हतोड़ा का उप्योग करता है, और चैनी और हतोड़ा का उप्योग करके उसे मूर्ती तयार होती है, कई बार चैनी लगती है, कई बार हतोड़ा लगता है, उसके उ आत्मा में कर्म के पिंड इतने भड़े हुए हैं कि इसमें कई बार छेनिया लगेगी कई बार हतोडिया लगेगी छेनिया तोडि के मतलव इस आत्मा में कई बार जचपोरा जाएगा हमारे माध्यम से ही दूसरे के माध्यम से भी जचपोरा जा सकता है जिन्वानी माँ जजो रहे है तुम्हें बार बार डाट रहे है जिन्वानी माँ ध्यान दखना ललकार रहे है काट रहे है साइड से वो कर रहे है जबी तो आप अहंतर सिद्ध की आत्मा की प्राक्ति कर पाओगे नहीं तो सिद्ध और अहंतर सिद्ध आप नहीं बन सकते अहंतर सिद्ध बनने के लिए आपको पुर्शात कर्दमा पड़े जिस पता से कोई बच्चा UPSC की परिच्छा देता है UPSC की परिच्छा में पढ़ाई के लिए उसे बीस-बीस घंटे पढ़ना पढ़ता है पढ़ना पढ़ता है कि लिए चार उत्रब से दिमाग को हटाना पढ़ेगा तब बनितर के कलेप्टर बनता है इतने बच्चे बैठती है और उसमें से कुछी बच्चे निकम पाती है क्या है अधिक सोचू